हलो फ्रेंड्स मैं हूं मुस्कान और मेरे चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मैंने अपने प्रोग्राम के सारे स्टेप्स इंग्लिश में भी दिखाएं है आज हके प्रोग्राम में हम बात करेंगे अपने कोलेस्टरॉल को कैसे कम किया जाए अगर आपका कोलेस्टरॉल बहुत ज़्यादा हाई है तो यह आपकी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसान दायक है यह कोलेस्टरॉल दो तरह का होता है एक होता है LDL लो डेंसिटी जो की बहुत ही बुरा वाना जाता है और दूसरा होता है HDL जो की good माना जाता है अगर आपका cholesterol 200 से उपर है तो ये बिल्कुल ही खतरनाक एरिये में आ जाता है cholesterol आपकी जो arteries ये धमनिया होती है उनको block कर सकता है क्योंकि ये plaque build up करता है अगर आप fatty food खाते हैं तो over time आपकी arteries में plaque बन जाता है इससे आपको heart attack आ सकता है इससे आपको stroke attack आ सकता है और heart की और दूसरी बिमारियां लग जाती है इस drink में जो आज हम बनाएंगे आपका cholesterol बिल्कुल ठीक हो जाएगा इसके लिए हमको चाहिए ginger और हमको फिर चाहिए garlic या लहसुन तो हम फुल गार्लिक यूज करेंगे इसमें और इसमें हमको चाहिए एक फुल लेमन हम इसमें लेमन का चिलका भी यूज करेंगे और हमको चाहिए honey तो हमने unfiltered raw honey लिया है इसके लिए और हम लेंगे इसके लिए दालचीनी या cinnamon sticks यह सारे ingredients आपको असानी से मिल जाएंगे तो हमारा first step है इन ingredients को clean करना और इनको अच्छे से chop करना क्योंकि लेमन हम चिलके के साथ यूज करेंगे तो इसको चिलके के साथ ही आप इसको पीसेज में कट कर लीजिए next हम पूरे garlic को पील करेंगे गार्लिक को पील करने का बहुत ही आसान तरीका होता है जैसा मैंने आपको वीडियो में दिखाया है आप गार्लिक को रखिए और उसके उपर चाकू से आप उस पर दबाव बनाईए और गार्लिक आसानी से पील हो जाएगा पार्लिक को पील के लाएगा पार्लिक को पार्लिक को पील करेंगी आसानी से पहाँ पार्लिक काव में पूर्ण करेंगे अब हम लोग लेंगे इसमें जिंजर, हमको इसके लिए चाहिए 3 इंच अफ जिंजर, इस जिंजर को हम आच्छे से पील कर लेंगे और उसके बाद इसको चॉप कर लेंगे, हम सब चीजों को बड़ा-बड़ा ही चॉप करेंगे अब हम लेंगे एक मेजरेंग बोल और इस मेजरेंग बोल में हम डालेंगे अपने सारे इंग्रीडियेंट्स मेजरेंग बोल में सारे इंग्रीयेंट्स हम इसलिए डाल रहे हैं जिससे कि हम इसमें करेक्ट मेजरमेंट में वाटर डाल सकें अब हम इसमें डालेंगे 6 कप्स ओफ वाटर अब आप इसको एट लीस्ट पाइव मिनेट्स के लिए रेस्ट होने दीजिए उसके बाद आप एक कुकिंग पैन लीजिए और उसमें ये सारे इंग्रीडियेंट्स डाल दीजिए अब हम इस कुकिंग पैन को स्टोव पर रख करके उन करेंगे और उसके बाद बॉइल आने का वेट करेंगे जब ये हलका गरम हो जाए तो इसमें हम अपनी दो सिनिमन स्टिक्स डाल देंगे और आप वेट करेंगे इसके बॉइल होने का अब ये हमारा मिक्शर बॉइल होने लगा है इसको हम एट लीस्ट फाइव मिनिट्स तक स्टोव पर बॉइल होने देंगे फुल पर उसके बाद हम स्टोव को बंद कर देंगे और वेट करेंगे कि ये ठंडा हो जाए जब भी ठंडा हो जाए तो आप अपना ग्राइंडर लीजिए और उस ग्राइंडर में इस सारे मिक्शर को डाल दीजिए अब हम इस सारे मिक्शर को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे ग्राइंडर मैंने स्लो स्पीड पर अट लीस्ट वन टू टू मिनिट्स तक आप इससे चलाएं हम चाहते हैं कि सारे इंग्रीजिएंट्स अच्छे से ग्राइंड हो जाएं और कोई भी जिंजर के बड़े पीस ना रहें तो यह एक बिल्कुल वाटरी स्मूदी के फॉर्म में आ जाया चाहिए अब यह हमारा मिक्शर बन गया है तो यह मिक्शर आप देखने में ऐसा लगेगा यह थोड़ा सा वाटरी होता है और इसमें पल्प भी होता है जो हमने इसमें सारे इंग्रीजिएंट्स डाले हैं उनका अब आप एक कंटेनर लीजिए इसमें मैंने एक बॉटल ली है और अब हम इसमें डालेंगे अपना वन टी स्पून अफ हनी इससे आपको बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और यह बहुत ही जादा हेल्दी है हमारी इस ड्रेंक के लिए अब हम एक फ़नल लेंगे और फ़नल के थ्रू हम अपना सारा लिक्विड इसमें पोर करेंगे अगर आप चाहें तो आप इसके लिए एक स्ट्रेनर भी यूज कर सकते हैं जिसे कि आपके मुँ में कुछ जिंजर वगरा के पीस नहीं आएंगे मेरा मिक्षर बहुत ही अच इस मिक्षर को आप रेफ्रिजरेटर में भी स्टोर कर सकते हैं अब यह मिक्षर रेडी है आप हाफ कप मॉर्निंग में ब्रेकफर्स से 30 मिनट पहले इस मिक्षर को ड्रेंक करें आपको सिफ यह हाफ कप लेना है मॉर्निंग में एवरी डे पीजिए फॉर टू वीक्स और जब आप अपना कोलेस्टरोल चेक कराएंगे तो वो बिल्कुल नॉर्मल हो चुका होगा प्लीज फ्रेंड्स मेरे चैनल पर जरूर सब्सक्राइब करें थैंक यू बाइबाइ